हेलो दोस्त, कैसा RRC Secunderabad का हमने एनालिसिस किया, आपको कैसा लगा रिजल्ट और कट ऑफ बारे में? तो railway group D PT result के बारे में है, लेकिन यहाँ सबसे बड़ी चीज़ है रिजल्ट का किसने किया कॉपी और यहाँ हुआ है या नहीं हुआ है उसको प्रूफ बताने वाला हूँ हंड्रेड परसेंट प्रूफ के साथ। और वो कैसे कैसे कि हम बताने वाले हैं आपको कि हमने उसमें डाटा में वेरिएशन किया था और सेम डाटा उतार के कोई चैनल पे बिता दिया गया। अगर डाटा कोई काउंट करेगा तो वहाँ ज़रूर डिक्लियर हो जाएगा। तो चलिए दिखाते हैं कि कैसे हुआ, क्या हुआ। तो सबसे पहले मैं आपको यहाँ दिखाना चाहूँगा RRC south central railway Secunderabad का। और अब से डेढ़ घंटा पहले एक वीडियो अपलोड हुआ है किसी चैनल पे, जो आप जानते ही हैं, सब लोग जानते हैं कि केवल काम करना है कॉपी और कहने पे लगती है गलती कि लोग गलत बोलते हैं। तो वही चीज़ आज मैं बता रहा हूँ कि साउथ सेंट्रल रेलवे का वेबसाइट कल मैं शाम को 10 बजे वीडियो बनाया था, उसके बाद 12 बजे के बाद ये वीडियो, ये वेबसाइट खुलने में प्रॉब्लम हो रही है और वो डाटा कहाँ से लाया गया है तो समझ सकते हैं। पहला देखिए वेबसाइट खोलिएगा तो ये दिखेगा आपको 404 नॉट फाउंड, और ये डाटा करीब करीब रात के 12 बजे से अभी तक ऐसा चल रहा है। यानी ACR south central railway Secunderabad का वेबसाइट रात से ही नहीं खुल रहा है। लेकिन भाई लोगों ने वीडियो भी बना दिया। अब यहाँ पे लोग कहेंगे कि आप गलत बोल रहे हो, किसी को डायरेक्ट क्यों ऐसे कहते हो कि गलत हो, आपका लगता है कि आपको अपने चैनल को प्रोग्रेस कराना है। दोस्त मैं हंड्रेड परसेंट आपको कहता हूँ, अगर मेरे चैनल पे एक भी व्यू आता है कोई दिक्कत नहीं है, कम से कम किसी की कॉपी या नकल नहीं किया जाए, क्योंकि अपना क्रिएटर का अपना वर्क होता है, जितना अच्छा करेंगे अब से उतना ही अच्छा होगा। तो दिखाता हूँ आपको कहाँ से कॉपी किया गया है। पहला कॉपी का मैं प्रूफ दिखाता हूँ कि मैं ये बोला हूँ कि यहाँ पे आप देखें, ये डाटा मैंने पब्लिश किया था कल और उसी डाटा को सेम कर दिया गया था। इसमें मैं बता रहा हूँ 25 तारीख से लेके 2 तारीख तक डाटा, इसमें 2 से 5 वेरिएशन है। कितनी डाटा है? 2 से 5 वेरिएशन मैंने जान को किया था और इसलिए किया था कि मैंने केवल क्वालिफाई को सही रखा, नॉट क्वालिफाई को गलत किया था। और नॉट क्वालिफाई में जिसमें बढ़ाया था मैंने, उसमें अब्सेंट वाला में डाल दिया था लिस्ट में, इसीलिए कि मुझे पता था ऐसे ही गोरखपुर का भी कॉपी किया गया होगा। गोरखपुर पर मैंने डाटा नहीं देखा। अब इस, इस वीडियो के स्क्रीनशॉट कोई भी लेके अपने पेन से लिख के अपने चैनल पे अपलोड कर सकता है क्या? बिल्कुल कर सकता है, हम भी कहेंगे हाँ। लेकिन अगर हम कह रहे हैं कि हमने अगर एक रिजल्ट काउंट किया, उसमें 442 कैंडिडेट लिखा हुआ है, लेकिन एक्चुअल कैंडिडेट 338 ही है या 438 है, सॉरी 438 है, तो 442 दूसरे कैंडिडेट भी या कोई व्यक्ति काउंट करेगा तो उससे कितना मिलेगा, 442 या 438?
समझिए। वैसे ही मैंने यहाँ छियालीस लिखा हूँ तो यहाँ पे छियालीस की संख्या मैंने कम करके यहाँ पे छियालीस नहीं था, चार सौ बयालीस था, यहाँ मैंने चार कम किया, यहाँ पे चार बढ़ा दिया। और इस रिजल्ट को आप वेरीफाई कर लीजिएगा, आपके पास आरआरसी की वेबसाइट जब खुलेगा एसीआर की, वहाँ पे आप 25 तारीख को डाटा निकाल के देखिएगा, इसमें से डाटा वेरिएशन है, बिल्कुल वेरिएशन है। ये डाटा एक्चुअल में एक दो परसेंट मैंने इसीलिए वेरिएशन करके रखा था। उसी तरह सारा रिजल्ट आप देखेंगे तो सारा के सारा कॉपी कर लिया गया है, जबकि कोई भी डाटा ये वाला एब्सेंट और नॉट क्वालिफाई का एक्चुअल मैंने नहीं रखा था, इसीलिए कि देखता हूँ कि कौन कितना पानी में है। सब्सक्राइबर आज मैं लिख देता हूँ कि सोलह लाख हो जाए, सोलह मेगा हो जाए, बीस मेगा हो जाए या सौ मेगा हो गए, लेकिन अगर कॉपी करने की आदत बनी रहेगी तो कभी न कभी पकड़े जाओगे, क्योंकि यहाँ जनता है, जनता सब कुछ देखती है। और जो भी हम वीडियो या आप भी वीडियो अपलोड करते हैं, हंड्रेड परसेंट आपको श्योर होके आपका मिलता है। तीसरा प्रूफ मैं आपको यहाँ देने वाला हूँ। पहला प्रूफ क्या था? पहला प्रूफ आपको यहाँ पे था कि वेबसाइट अभी डाउन है। क्या डाउन है? वेबसाइट डाउन है, तभी रिजल्ट काउंट कर लिया गया। हो सकता है पहले रिजल्ट ले लिया हो। दूसरा प्रूफ है डाटा जो सेम के सेम कॉपी किया गया है। तीसरा प्रूफ आपको अभी बताने वाला हूँ, जो तीसरा प्रूफ के बारे में देखिएगा। तीसरा प्रूफ ये है कि मैंने वीडियो कल 12 बजे के आसपास अपलोड किया था और सेम वीडियो की डाटा आज 12 बजे अपलोड होती है। यानी मैंने तीन चार उन्नीस को अपलोड किया और ये चार चार उन्नीस को अपलोड किया। तो अब यहाँ दिख जाएगा कि कॉपी कौन करता है और क्या बोलता है, उसके लिए निर्धारित करना है व्यूअर को कि सबसे कम कॉपी नहीं हो किसी कंटेंट की। अगर आप में टैलेंट है तो डायरेक्ट सामने क्यों नहीं आते, पीछे छुप के किसी के वीडियो की कॉपी करके लोगों को बताना कितनी जागरूकता की काम है। तो चलिए चलते हैं। अभी तक लोगों की एनालिसिस था कि क्या रिजल्ट रहा, तो फाइनल कल तीन तारीख को लोगों का आ गया है रिजल्ट, जिसमें 423 कैंडिडेट भाग लिए हैं। ये एब्सेंट वाले कौन से कैंडिडेट एब्सेंट थे उन्होंने भाग लिया है, उसमें से 160 क्वालिफाई किए हैं और दो डिसक्वालीफाई हुए हैं, नॉट क्वालिफाई हुए हैं। ये ओरिजिनल डाटा है, इसमें कोई डाटा वेरिएशन नहीं है। और इसीलिए इस वीडियो में मैंने कभी नहीं बताया था कि डाटा वेरिएशन है। तो यहाँ पे आप देखेंगे तो फाइनल आपके पास ये आ गया है, दस हज़ार पाँच सौ आठ कैंडिडेट क्वालिफाई कर चुके हैं, पाँच हज़ार चार सौ संतावन सतासी नॉट क्वालिफाई हैं और एब्सेंट की संख्या चार हज़ार में से चार सौ तेईस घटा देंगे तो पैंतीस सौ सत्तर।
अब टोटल कैंडिडेट की बात करेंगे तो सी बी टी वन में कितने क्वालिफाई हुए थे ये भी शायद आपको गड़बड़ी पता होगा। तो ये पास हुए थे उन्नीस हज़ार पाँच सौ इकहत्तर, बहत्तर नहीं हुए थे। ये भी एक डाटा है, बिल्कुल एग्जैक्ट डाटा है। लेकिन पीटी में कोई एक कैंडिडेट दो बार पहले दिन आया होगा, उसको एब्सेंट कर दिया गया होगा, दूसरे दिन आ गया होगा, इसलिए एक सौ बहत्तर हुआ था। ये भी सेम के सेम कॉपी किया गया है। तो समझिएगा, copy and copy and copy, यही है लाइफ। और करिए, वीडियो की व्यू बढ़ाइए और कहलाइए मैं यूट्यूब का सबसे अच्छा दोस्त हूँ। Thank you, धन्यवाद।